इन दिनों हर तरफ साउथ की फिल्मों का जल्वा देखने को मिल रहा है साउथ की फिल्में बॉक्स ओफिस पर रिकॉर्ड तोड कमाई कर रहे है दिल्चस बात तो यह है कि साउथ की फिल्में हिंदी बेल्ट में भी शांदार कमाई कर रहे है जिसका सबसे बड़ा एक्जामपल है पुश्पा, KGF2 और RRR जहां साउथ स्टार्स हिंदी में ताबर तोड बिस्नस कर रहे है बल्कि बॉलिवुड स्टार्स साउथ की फिल्मों की रिमेक के सहारे अपनी गाड़ी चला रहे है अब साउत के फिल्मों की रीमेक बनाने पर अक्षे कुमार का सोशल मीडिया पर मजा कोड़ रहा है दरसल अक्षे कुमार ने 25 अपरेल के दिन अपनी नई फिल्म सोरा रही पोट्रू हिंदी रीमेक की शूटिंग शुरू कर दी अक्षे कुमार ने सोशल मीडिया के जरीए लोगों को इस बात की जानकारी दी है कि वो अपनी नई फिल्म का आगाज कर रहे हैं जिस पोस्ट पर फैंस अलग-अलग तरह के रियाक्शन्स दे रहे हैं कुछ तो खिलाडी कुमार का मजा कोड़ा रहे है अक्षे कुमार पिछले काफी लंबे समय से रिमेक फिल्मों में काम कर रहे है उस कारण लोग उनका मजा कोड़ा रहे हैं और बोल रहे हैं कि उन्हें अब रिमेक फिल्मों का दामन छोड़कर उरिजिनल स्क्रिप्ट पर काम करना चाहे एक यूजर ने लिखा वह एक और यूजर ने लिखा इसके अलावा एक और यूजर ने लिखा इतना ही नहीं एक और यूजर ने लिखा अरे बस करो कितने रिमेक करोगे करियर के लास्ट में फिल्मोग्राफी में बस रिमेक ही रिमेक दिखेंगे चाए मूवी हिट हो या फ्लॉग कहीं जाएगी तो साउथ का रिमेक ही तो देखा आपने लोग इसकदर अक्षे कुमार को ट्रोल कर रहे बतादे कि अक्षे कुमार इंडस्ट्री के उन स्टार्स में से एक हैं जो सबसे ज़ादा साउथ फिल्मों का रिमेक करते हैं लंबे समय से वो साउथ फिल्मों की हिंदी रिमेक बना कर मोटी कमाई कर रहे हैं लेकिन अब साउथ फिल्मे खुद हिंदी में रिलीस होने लगी ऐसे में दर्शक OTT पर जाकर पुरानी हिट साउथ फिल्में देखने लगे हैं फैंस ने सोराराई पोटरू का रिमेक भी अम अमजोन प्राइम वीडियो पर देखा है जिसकारण वो अक्की को इसका हिंदी रिमेक बनाने से मना कर रहे हैं बताते चले कि इस फिल्में उनके साथ राधिका मदान दिखाई देंगी राधिका मदान और अक्षे कुमार ने सोराराई पोटरू हिंदी रिमेक के लिए पहली बार हाथ मिलाए इससे पहले ये दोनों का लाकार कभी भी साथ नजर नहीं आए तो से आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जबूँ बताएं कर दो एक लिए